जोहार, मैं हूं पलटू महतो। जी हां, आगामी दिनांक अठारह जून को जेबीकेएसएस की तरफ से एक महाअधिवेशन का ऐलान किया गया है। जी, महाअधिवेशन होने वाला है। इसको लेकर हम एक विशेष आपको जानकारी देने की कोशिश करेंगे, साथ में tiger jairam mahto से भी मिलाने की कोशिश करेंगे और जो प्रोग्राम जहां पे होने वाला है, जहां पे महाअधिवेशन होने वाला है, वहां का निरीक्षण करते हुए tiger jairam mahto, जी हाँ, उस जगह को भली भांति से tiger jairam mahto और तमाम जेबीकेएसएस के टीम ने निरीक्षण करते हुए ये देखा कि लोगों की अगर संख्या अधिक आती है तो उसमें मैनेजमेंट हो सकती है कि नहीं। बता दें आपको कि महाअधिवेशन अठारह जून को जो होने वाला है वो आपका विनोद धाम बलियापुर में, धनबाद में होने वाला है। और वहाँ पे एक ऐसा चर्चित होगा, ऐसा चर्चाएं होगी कि आखिरकार दो हज़ार चौबीस की क्या रणनीति होने वाली है। सूत्रों के मुताबिक ये भी पता चल रहा है कि उस दिन पार्टी का भी गठन हो सकता है। जी हाँ, तमाम झारखंड में खतियान और भाषा और नियोजन की लड़ाई चरम सीमा पर है। उसी बीच महाअधिवेशन को लेकर एक बहुत बड़ा बात सामने निकल के आ रहा है। जी, उस आ, बातों में निकल के ये आ रहा है कि मुख्य रूप से tiger jairam mahto होंगे और तमाम जो जेबीकेएसएस के क्रांतिकारी साथी हैं, जेबीकेएसएस के तमाम सदस्य हैं और इसमें इस अधिवेशन में हर एक जगह पे झारखंड के हर एक जगह से लोग आएंगे, हर एक जगह से लोग उसमें पार्टिसिपेट करेंगे और jairam mahto ने उसे आमंत्रण भी दिया है, उसको आने की इनविटेशन भी सभी को वीडियोस के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से दिया गया है। जी, उसका टाइमिंग आपको बता देता हूं कि दस बजे से आप दस हैं और उस महाअधिवेशन का एक हिस्सा बन सकते हैं।
हम्म हम्म तो जो दूर से लोग आएंगे वो उनके लिए क्या व्यवस्था आप लोग के संगठन के तरफ से किया गया है?
झारखंड की लड़ाई में tiger jairam mahto का कहना है कि हमें अब सबकी साथ चाहिए। खतियान और भाषा और नियोजन की लड़ाई लगभग हम लोग डेढ़ सालों से लड़ रहे हैं। अब अब आती है चुनाव प्रक्रिया पर उतरने की और लोगों को जागरूक करने की। जी हाँ, महाअधिवेशन बहुत ही बड़े बड़े बातों कहे जाएंगे कि क्या होगी, क्या रणनीति बनेगी, क्योंकि एक तरह से जिस तरह से देखा जाता है कि खतियान और नियोजन की बात होती है तो झारखंड में देखा जाता है कि तमाम हर एक चीज़ों पे चरम सीमा पर रहती है। कुछ दिन पहले नियोजन की बंदियां बुलाई गई, जगह जगह पे चौक चौराहा पे बंदी की गई, रोड जाम किया गया, लेकिन आज के डेट में अठारह जून को एक महाअधिवेशन का ऐलान किया गया है। जी हाँ, हम उसका पक्ष रखने नहीं आए हैं, लेकिन ये बताने ज़रूर आए हैं कि आखिरकार जो बात सामने आई है जो महाअधिवेशन की, तो उसमें अगर आप लोग जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं और उस महाअधिवेशन का हिस्सा बन सकते हैं।
जी हाँ, झारखंड की दुर्दशा को दिखाने के लिए तमाम हम कवरेज करते आए हैं, तमाम चीज़ों को दिखाते आए हैं, तो ज़रूर से इस चीज़ों को भी दिखाने की कोशिश करेंगे। आपके लिए हम हमेशा तत्पर रहते हैं कि किस तरह से हम अपनी झारखंड की जो हितार्थ में एक वीडियोस को आपके बीच प्रोवाइड कर सकें। सुनते हैं चलिए tiger jairam mahto ने क्या कुछ कहा। इसके आगे वहाँ पे उस बलियापुर के जो विनोद धाम जहाँ पे मैदान है, जहाँ पे अधिवेशन होना है, वहाँ पे जाके क्या कुछ कहें, इनको आपको बताने की कोशिश करते हैं, दिखाने का कोशिश करते हैं। हालांकि बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए आगे।
देखिए जयराम जी, कोई भी अधिवेशन करने के लिए या पार्टी घोषणा करने के लिए मैक्सिमम लोग रांची का चयन करते हैं, लेकिन आपने विनोद धाम और विनोद धाम और बलियापुर को क्यों किए?
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। राज लोग राज, राज राजधानी का लोग चयन करते हैं, लेकिन हम लोग चाहते हैं कि हम न्यू पैटर्न न्यू पैटर्न राजधानी को सब चुनते हैं, ताम झाम को चुनते हैं, हम लोग गांव को चुनते हैं। और आज की डेट में अगर बात कही जाए कि धनबाद में अगर गांव कहीं बचा है तो आपका मैक्सिमम टुंडी और बलियापुर में ही बचा है, तो इसीलिए इस स्थान को चयन किया गया।
हम्म
दूसरा बात, विनोद बाबू का धाम है, उनके विचार यहाँ है और ये धरती को इसलिए चुना गया क्योंकि ये विस्थापितों की धरती है और हमारी लड़ाई सबसे महत्वपूर्ण लड़ाई विस्थापितों की है। आज अगर लोग हम लोग के साथ जुड़े हैं तो उन्नीस सौ बत्तीस और साठ चालीस के बाद सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा रहा है विस्थापन का।
हम्म हम्म
जब हम लोग कंपनी में एंट्री की है, कुछ सफलताएं मिली हैं, तो लोगों के साथ हमारा भावनात्मक जुड़ा हुआ है और वे लोग चाहते हैं कि एक मैंने इस विधि व्यवस्था में एक बदलाव हो, उसके लिए आप पॉलिटिकली रूप से आए। तो इसलिए इस जमीन को भी चुना गया क्योंकि आप मैंने बड़ा दुख होता है कि हमारे पूर्वज, उनके पास दूर देखने की शक्ति नहीं थी, उन्हें आभास नहीं था कि ज़मीनों को किस प्रकार मतलब कंपनी आज हमसे ले रही है। देखिए इतना बड़ा मैदान, इतना विशाल मैदान, लगभग नहीं करने से हमको लगता है चार गो गांव बसेगा इसमें, लगभग नहीं करने से बीस हज़ार की आबादी यहाँ बसेगी और वह ज़मीन आज खाली पड़ा हुआ है।
विस्थापन का दर्द बोकारो में भी है, जमशेदपुर में भी है, तो आखिर उस क्षेत्र को क्यों नहीं चुना गया?
हम धन्यवाद। देखिए चूंकि जब इसके बाद का अधिवेशन होगा तो निश्चय वहाँ भी होंगे, लेकिन यहाँ इसीलिए मेन पॉइंट है कि विनोद बाबू के विचार और
रामका जयराम जी, जो आप लोगों का लड़ाई पिछले डेढ़ साल से चल रहा था, तो क्या वो लड़ाई अब खत्म हो जाएगा पॉलिटिकल रूप देने के बाद?
नहीं, लड़ाई खत्म कैसे होगी? अब पॉलिटिकली रूप से हम लोग विरोध करेंगे। हाँ, इस बार थोड़ा सा जब पॉलिटिकल रूप में अगर आप विरोध करेंगे तो थोड़ी आपकी संख्या कम होगी, लोग आपके साथ थोड़ा कम होंगे, क्योंकि अभी तक लोग नॉन पॉलिटिकल थे। यदि आप पॉलिटिकल रूप से विरोध करेंगे तो लो, लोग तो रहेंगे, ऐसा बात नहीं है। लड़ाई तो होगी, आंदोलन तो होंगे, ऐसा थोड़ी कि माने पॉलिटिकली लोग विरोध नहीं करते हैं।
जो सभा होने के लिए जा रहा है आठ तारीख को, तो उसमें काफ़ी सारा खर्च भी है, पंडाल है, लाइट है, बाजा, वो पैसा कहाँ से आएगा?
हाँ, उसमें मेंबरशिप मेंबरशिप रखा गया है, मेंबरशिप रखा गया है। जो हमारे आ, अभी तक के आंदोलन के दरमियान जो हमने पाया कि जो माने हमारे फेथफुल जो मेंबर्स हैं, सदस्य हैं और जो थोड़ा सक्षम हैं, उनसे हम लोग मेंबरशिप निर्धारण किए हैं।
क्या चार्ज है?
माने सौ इच्छा है, सौ इच्छा है, कोई पाँच सौ दिया, कोई हज़ार दिया, कोई दो हज़ार दिया, कोई चावल दिया।
कार्यक्रम को लेकर किसी को प्रभारी बनाए है क्या?
हाँ, प्रभारी बने हैं, आशीष महतो जी प्रभारी हैं, कुश महतो उप प्रभारी हैं और इनके साथ और ग्यारह सदस्य हैं, इन्हीं के देख रेख में, निगरानी में।
सफलता को लेकर इन्हीं को जिम्मेवार है,
हाँ, सफलता का जिम्मा किस प्रकार से करना है ये इनका जिम्मा है।
एक जिम्मेवारी आपको मिला है आशीष जी
हाँ बोलिए।
कार्यक्रम को लेकर अठारह।
हाँ, मुझे मिला है।
हम्म
मुझे जिम्मा जिम्मेवारी मिला है और वही तो मैं आपको पहले भी बताया कि अभी नहीं बताएंगे, आप अठारह को आइए और खुद आके अपनी आंखों से देखिए, भव्य होगा
हम्म अच्छा, जो महिला आएंगे महिलाओं के लिए क्या व्यवस्था होगा इस कड़ी धूप में?
और जानदार होगा। देखिए, कड़ी धूप में हम लोग जो है उनको बैठने की सबसे बड़ी सबसे ज़रूरी चीज़ है पानी पीने की, तो पानी की व्यवस्था होगी, ठंडे पानी की व्यवस्था किया जाएगा, पंखा का व्यवस्था होगा, सारा चीज़ होगा। धूप ऊपर दोनों चीज़ को देखते हुए ऊपर जो है पंडाल होगा कि अगर बारिश हुआ तो उससे भी बचना है, अगर धूप है तो उससे भी बचना है।
मानसून का भी समय आ गया। हम्म लोग आएंगे लग रहा है आपको, क्योंकि अब पार्टी का रूप जा रहा है।
होगा, एकदम आएंगे, एक, एकदम आएंगे, चाहे पार्टी के नाम पे हो,
पहले तो माटी का लड़ाई था, पार्टी का बात हो रहा है। आप
पार्टी की हो चाहे माटी की हो, जहाँ टाइगर है तो वहाँ लोग आएंगे। हर हर इंसान टाइगर को जो है मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं, तो पार्टी तो बनना ही है और
और ऊपर से कबरई राजकुमार मंडल करेंगे तो आएंगे,
तो आएंगे।
इस महाअधिवेशन में कौन कौन आएंगे? जैसे जो भाषा आंदोलन जब चल रहा था उसमें बहुत सारे,
सब लोग सादर आमंत्रित रहेंगे। पूरा
माने क्या आपके सिर्फ बोलने से लोग आएंगे कि उनके आमंत्रित भी किया जाएगा?
नए उन्हें बाय टेलीफोनिक हमारी टीम के माध्यम से टेलीफोन किया जाएगा।
जो भी माने रणधीर वर्मा चौक के समय से,
हाँ, सभी लोग जो भी हैं हमारे टीम के माध्यम से सबको एक मैसेज दिया जाएगा, ईमेल के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से, बाय कॉन्टैक्ट के माध्यम से।
क्योंकि उस समय भाषा आंदोलन के समय कई सारे लोग पार्टी छोड़कर आपके साथ आए थे, क्या वो लोग आएंगे उस दिन मौजूद रहेंगे?
देखिए, हम लोग प्रयास कर सकते हैं, किसी को तो अब दबाव नहीं दे सकते हैं, निवेदन कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं।
हम्म आज कुछ लोग सवाल भी उठा रहे हैं कि क्या इसी दिन के लिए आंदोलन शुरू हुआ था कि जो आज ये लोग पार्टी बनाने के लिए जा रहा है?
देखिए, हम लोग इस पर राय शुमारी करके ही आए हैं। कुछ लोग भारत की आज़ादी भी नहीं चाहते थे, कुछ लोग अलग झारखंड भी नहीं चाहते थे, कुछ लोग इस आंदोलन को भी नहीं चाहते हैं, कुछ लोग व्यक्तिगत मुझे भी नहीं चाहते हैं। तो कुछ लोगों के लिए हम लोग नहीं आए हैं। हम लोग एक बहुत बड़ी आबादी जो आज दंश झेल रही है, दोहन हो रहा है, आप देख सकते हैं। इससे पहले भले बत्तीस और साठ चालीस की बात करते थे, लेकिन अब तो हम लोग का मैक्सिमम मुद्दा बी सी सी एल जमीन अधिग्रहण का, सी सी एल जमीन अधिग्रहण का, वेदांता।